नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, मैं रंजीत पांडे आपके लिए फिर से नया वीडियो लेकर आया हूं। 50 क्वेश्चंस gk के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं। ये प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, रिपीट पर चलते हैं। वीडियो में सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और चेक करिए कितने आपसे बन रहे हैं। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिएगा, जिससे हर दिन के वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। रोज रात में दिन के सभी वीडियो का एक मिक्स क्वेश्चन का वीडियो लाइव चलता है, आप उसमें भी जुड़ सकते हैं। तो चैनल पर बने रहिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर बतलाइएगा। चलिए अभी हम शुरू करते हैं, तो ख़त्म करते हैं आज के ये 50 क्वेश्चंस। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं, आपको क्वेश्चन पढ़ के भी समझ में आ जाएगा। अगर आपने कभी एग्जाम दिए होंगे तो ये क्वेश्चन आपको सामने स्क्रीन पर दिख चुके होंगे, तो इसीलिए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है, तो पूरे देखिए। आप एक बार पैटर्न समझ जाएंगे तो gk आप खुद तैयार करने लगेंगे। सबसे पहला प्रश्न है, ओमान के लेखक जोखा अलार्थी ने निम्नलिखित में से किस उपन्यास के लिए 2019 में मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार जीता था? तो ओमान के लेखक जोखा अलार्थी ने सेलेस्टियल बॉडी, सेलेस्टियल बॉडी ये उपन्यास का नाम है, जिसके लिए 2019 का मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार इन्हें मिला था। हल्दी घाटी के युद्ध में किस सम्राट की सेना ने महाराणा प्रताप से युद्ध किया था? तो हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की सेना ने महाराणा प्रताप के साथ युद्ध किया था। मानव विकास सूचकांक 2018 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो मानव विकास सूचकांक 2018 में भारत की रैंकिंग 130 थी। निम्नलिखित में से कंप्यूटर भाषा कोबोल का आविष्कार किसने किया था? तो कंप्यूटर भाषा कोबोल का आविष्कार Grace Murray Hopper, option number A Grace Murray Hopper ने किया था। जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक है? तो जनगणना 2011 के अनुसार बिहार राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है, मतलब कम स्थान पर ज्यादा लोग हैं। इनमें से कौन एक प्रकार की रूपांतरित चट्टान होती है जिसकी विशेषता विभिन्न प्रकार की चट्टानों के अलग-अलग हो जाने के कारण आमतौर पर हल्की और गहरी सिलिकेट की परत या उसकी संरचना से बनी हुई होती है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर शैल वो एक प्रकार की रूपांतरित चट्टान है। ऑप्शन नंबर ए शैल वो एक प्रकार की रूपांतरित चट्टान है जिसकी विशेषता विभिन्न प्रकार की चट्टानों के अलग-अलग हो जाने के कारण आमतौर पर हल्की और गहरी सिलिकेट की पट्ट रचना से बनकर बनती है। भारत में सैन्य सेवाओं के लिए सर्वोच्च पुरस्कार श्रेष्ठता क्रम में निम्नलिखित में से कौन सा है? तो भारत में सैन्य सेवाओं के लिए सर्वोच्च पुरस्कार श्रेष्ठता के क्रम में परमवीर चक्र है। मार्च 2019 में दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ यानी कि साफ की पहली की महिला चैंपियनशिप भारत ने लगातार कौन सी बार जीती? तो 2019 में दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ की महिला चैंपियनशिप भारत ने लगातार पांचवी बार जीती थी।
भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन एक ऐसे राज्य में नहीं किया जा सकता जिसकी जनसंख्या इनमें से किससे अधिक ना हो। तो भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन एक ऐसे राज्य में नहीं कर सकते हैं जिसकी जनसंख्या 20 लाख से अधिक ना हो। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा मौद्रिक सिद्धांत है जिसने, जिसमें कहा गया है कि बुरी मुद्रा अच्छी मुद्रा को प्रचलन से बाहर कर देती है? तो ग्रेशम का नियम अर्थशास्त्र में ये कहता है, मौद्रिक सिद्धांत है कि बुरी मुद्रा अच्छी मुद्रा को प्रचलन से बाहर कर देती है। पारंपरिक लोक नृत्य गोटीपुआ किस राज्य से संबंधित है? तो पारंपरिक लोक नृत्य गोटीपुआ उड़ीसा राज्य से संबंधित है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? तो भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में स्थित है। राष्ट्रपति के चुनाव में उत्पन्न सभी संदेह और विवादों की जांच करने और निर्णय करने की शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो राष्ट्रपति के चुनाव में उत्पन्न सभी संदेह और विवादों की जांच करने में और निर्णय करने में ये शक्तियां सर्वोच्च न्यायालय के पास होती हैं। निम्नलिखित में से सामान्यतः किस पोषक तत्व की कमी के कारण घेंघा रोग होता है? तो आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग होता है। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर को प्रायः किसके द्वारा उपयोग के आधार पर जाना जाता है? तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर्स को ट्रांजिस्टर के द्वारा उनके उपयोग के आधार पर जाना जाता है। वर्ष 1774 में प्रसिद्ध रोहिल्ला युद्ध में रोहिल्ला को अवध से किस, अवध के किस नवाब ने हराया था? तो 1774 के प्रसिद्ध रोहिल्ला युद्ध में रोहिल्ला को अवध के शुजाउद्दौला नवाब ने हराया था। तैराक को पानी में तैरने के लिए कौन सा बल मदद करता है? तो तैराक को पानी में तैरने के लिए उत्प्लावक बल मदद करता है। जून 2018 में आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा किस पक्षी को राजकीय पक्षी घोषित किया गया? तो जून 2018 में आंध्र प्रदेश सरकार ने रोज रिंग तोता, ऑप्शन नंबर सी, रोज रिंग तोता पक्षी को राजकीय पक्षी घोषित किया था। पोलावरम सिंचाई परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? तो पोलावरम सिंचाई परियोजना गोदावरी नदी पर बनाई जा रही है। किस देश ने 2019 सुल्तान अजलान शाह कप हॉकी का खिताब जीता है? तो दक्षिण कोरिया ने 2019 सुल्तान अजलान शाह कप हॉकी का खिताब जीता है। तत्कालीन बड़ौदा शासक सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय की स्मृति में स्थापित किए गए तीसरे सयाजी रत्न पुरस्कार से नवंबर 2018 में किसे सम्मानित किया गया? तो सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय की स्मृति में तीसरे सयाजी रत्न पुरस्कार से अमिताभ बच्चन को 2018 में सम्मानित किया गया था।
निम्नलिखित में से कौन सा स्थान चिकनकारी कढ़ाई शैली के लिए प्रसिद्ध है जो कि कपड़ों पर होती है? तो चिकनकारी कढ़ाई शैली के लिए लखनऊ प्रसिद्ध है। मई 2019 तक किस खिलाड़ी ने क्रिकेट के तीनों प्रारूप, टेस्ट मैच, एक दिवसीय मैच और टी ट्वेंटी मैच में विश्व में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय रन बनाए? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा 2019 मई तक के रिकॉर्ड के अनुसार सचिन तेंदुलकर ने टेस्ट मैच, एक दिवसीय मैच, टी ट्वेंटी मैच में तीनों प्रारूपों में विश्व में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय रन बनाए। हाल ही में इंडोनेशिया के राष्ट्रपति के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए किसे चुना गया था? तो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए जोको विडोडो को चुना गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ के जैव विविधता मुद्दों की समझ और जागरूकता बढ़ाने के लिए किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी डे के रूप में घोषित किया गया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा जैव विविधता दिवस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 22 मई को हर साल मनाते हैं। नीचे दी गई चारों नदियां केरल की नदियां हैं, इनमें से कौन सी नदी राज्य की सबसे दक्षिणवर्ती नदी है? तो नैयार नदी जो है राज्य की सबसे दक्षिणवर्ती नदी है। पेरियार, कुप्पम, चलियार, नैयार ये चारों केरल की नदियां हैं। स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? तो राजकुमारी अमृत कौर जी स्वतंत्र भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री थी। प्रतापगढ़ की लड़ाई में छत्रपति शिवाजी द्वारा निम्नलिखित में से कौन मारा गया था? तो प्रतापगढ़ की लड़ाई में छत्रपति शिवाजी द्वारा अफजल खान मारा गया था। भारतीय खनन ब्यूरो के अनुसार 2018 में निम्नलिखित में से किस राज्य में चांदी का सबसे बड़ा भंडार मिला है? तो भारतीय खनन ब्यूरो के अनुसार 2018 में राजस्थान राज्य में चांदी का सबसे बड़ा भंडार मिला है। 2019 के पैसिफिक अंतर्राष्ट्रीय बिलियर्ड चैंपियनशिप जीतने के लिए भारत के सौरभ कोठारी को किसने हराया था? तो 2019 के पैसिफिक अंतर्राष्ट्रीय बिलियर्ड चैंपियनशिप जीतने के लिए भारत के सौरभ कोठारी को option number B Peter Gilchrist ने हराया था। जून 2019 की स्थिति के अनुसार भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष निम्न में से कौन है? तो जून 2019 की स्थिति के अनुसार पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह जी हैं। महान भारतीय कवि और नाटककार महाकवि कालिदास के निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी है? तो महाकवि कालिदास जी ने इनमें से मालती माधवा नहीं लिखी है, राइट आंसर हो जाएगा। टेस्ट मैच की पहली पारी में शतक लगाने वाला भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी इनमें से कौन था? तो टेस्ट मैच की पहली पारी में शतक लगाने वाला भारतीय खिलाड़ी शिखर धवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2019 में भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस संगठन पर प्रतिबंध लगाया था? तो मई 2019 में भारत सरकार ने जमात उल मुजाहिदीन बांग्लादेश का संगठन है, इस पर प्रतिबंध लगाया था। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में बाइनरी लॉजिक और अरिथमेटिक का प्रवर्तक निम्न में से कौन था? तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में बाइनरी लॉजिक और अरिथमेटिक का प्रवर्तक इनमें से क्लॉड शैनॉन को कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जल जनित बीमारी नहीं है? तो कंठमाला रोग जो है जल जनित बीमारी नहीं है।
मई 2019 में निम्नलिखित में से कौन माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ाई करने वाला सबसे अधिक रिकॉर्ड रखने वाला दुनिया का एकमात्र पर्वतारोही बन गया था? तो मई 2019 में माउंट एवरेस्ट पर शिखर पर चढ़ाई करने वाला सबसे अधिक रिकॉर्ड बनाने वाला कामी रीता शेरपा जी सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड रखने वाले दुनिया के एकमात्र पर्वतारोही बन गए थे। कौन सा पर्वत भारत के पूर्वी सीमा पर म्यांमार के साथ स्थित है? तो पूर्वांचल पर्वत भारत के पूर्वी सीमा पर म्यांमार के साथ में स्थित है। 23 से 26 मई 2019 के बीच दूसरा शंघाई सहयोग संगठन मास मीडिया फोरम कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो 23 से 26 मई 2019 के बीच दूसरा शंघाई सहयोग संगठन मास मीडिया फोरम माफ करिएगा, किर्गिस्तान में, किर्गिस, किर्गिस्तान में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्लेइंग इट माई वे आत्मकथा के लेखक कौन है? तो प्लेइंग इट माई वे आत्मकथा सचिन तेंदुलकर की है। Desktop computer, laptop computer, tablet और स्मार्टफोन ये किसके प्रकार हैं? तो desktop computer, laptop computer, tablet और स्मार्टफोन माइक्रो कंप्यूटर के प्रकार हैं। Cherial cross scrolls, Cherial scrolls Bharat की लुप्त प्राय कला का रूप है, जिसे नकाशी परिवार कई पीढ़ियों से चला रहा है। इस कला का संबंध आधुनिक समय के किस भारतीय राज्य से है? तो ये तेलंगाना राज्य से संबंधित है चेरियल स्क्रॉल्स कला, जो कि एक लुप्त प्राय कला है। वित्तीय संस्थाओं द्वारा अपने अल्पकालिक दायित्वों की पूर्ति करने की योग्यता को सुनिश्चित करने हेतु अत्यधिक तरल संपत्ति का अनुपात को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो वित्तीय संस्थाओं द्वारा अपने अल्पकालिक दायित्वों की पूर्ति करने की योग्यता को सुनिश्चित करने हेतु अत्यधिक तरल संपत्ति के अनुपात को इनमें से हम कहते हैं चल निधि कवरेज अनुपात। विश्व आर्थिक मंच सहित येल और काले बिया विश्वविद्यालयों की द्विवार्षिक रिपोर्ट के अनुसार पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2018 में 180 देशों में भारत की रैंकिंग क्या थी? तो भारत 180 देशों में पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में 177 नंबर पर था 2018 में। दबाव की एसआई इकाई क्या है? तो दबाव की एसआई इकाई ऑप्शन नंबर पास्कल है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के किस पूर्व न्यायाधीश को मई 2019 में समाचार प्रसारण मानक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? तो भारत सर्वोच्च न्यायालय के ए के सीकरी पूर्व न्यायाधीश जी को 2019 में समाचार प्रसारण मानक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। अप्रैल मई 2019 में यूक्रेन के छठे राष्ट्रपति के रूप में निम्नलिखित में से किसे चुना गया और शपथ दिलाई गई? तो अप्रैल 2000 अप्रैल मई 2019 में यूक्रेन के छठवें राष्ट्रपति के रूप में वोलोदिमीर जेलेंस्की जी को चुना गया और शपथ दिलाई गई। निम्नलिखित में से पुष्पहीन पौधों में से कौन सा पौधा शंकुफल और बीज का उत्पादन करता है जिसमें अंडाशय के भीतर बीज नहीं होते हैं? तो इनमें से जिम्नोस्पर्म प्रजाति के पौधे जो होते हैं शंकुफल और बीज का उत्पादन करते हैं जिसमें अंडाशय के भीतर बीज नहीं होता है।
भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित प्रसिद्ध सूफी संत इब्राहिम सुतार का संबंध किस राज्य से है? तो पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित प्रसिद्ध सूफी संत इब्राहिम सुतार जी का संबंध कर्नाटक राज्य से है। तो दोस्तों ये थे पचास क्वेश्चंस। वीडियो को अपने दोस्तों को आगे और शेयर करिएगा। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर बने रहने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर नोटिफिकेशन के लिए सेट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार।